नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live, मैं हूं अभिषेक मिश्रा। अक्सर कई खबरों की भीड़ में महत्वपूर्ण खबरें गुम हो जाती है। हमारी कोशिश आज वैसी ही एक गुम खबर के बारे में आपको बताने की है। कोशिश इसलिए है कि हमारा यकीन है कि किसी ने आपको ये खबर नहीं बताई होगी, यह खबर गुम हो गुम हो गई होगी। चुनावी मौसम है, बहुत सारी राजनीतिक खबरें आ रही हैं, सियासत में शोर है, खबरों का शोर है, खबरों की भीड़ है, तो कई खबरें गुम हो जाती हैं, यह स्वाभाविक है। तो इसलिए हमको लगा कि खबर आपको बतानी चाहिए। दरअसल आपको याद होगा, बीजेपी के बीजेपी कोटे से बिहार के एक मंत्री हैं प्रमोद कुमार, उन्होंने कहा था कि नीतीश कुमार को कोई बुलाने नहीं गया था, वो अपने मन से बीजेपी के साथ आए थे। इस बयान पर राजनीतिक हलचल तेज हुई थी, राजनीति में बवाल बढ़ा था, बयान पर खूब राजनीति गरमाई भी थी। हालांकि बाद में जब हमारे editor in chief city City Post live के editor in chief Shrikant Pratyush sir से मंत्री जी बात कर रहे थे तो उन्होंने अपने बयान से यू टर्न ले लिया था। आप सुनिए मंत्री जी ने पहले क्या कहा था और हमारे एडिटर इन चीफ से बातचीत करते हुए उन्होंने क्या कहा, उसके बाद हम आगे की बातचीत करेंगे।
लिए नहीं किए, समस्या के लिए किए। है, लालू यादव से जाकर जेल में भेंट करना पड़ता नीतीश कुमार को, उसका गठबंधन का वो नेता था। हमसे तो जेल में भेंट नहीं ना करना पड़ता है, भरम जाल में है कहा। नीतीश कुमार भी कहा करते थे और लालू यादव भी कहा करते थे, तो नीतीश कुमार को बुलाने भाजपा गया कि हुआ है।
सर मंदिर का निर्माण
है, बात समझिए, है, जुमला पार्टी तो मुख्यमंत्री हमारे नीतीश कुमार कहते थे, कहते नहीं थे, तो आज कहां पर है?
क्या लग, क्या क्या लग रहा है?
और लालू यादव जुमला पार्टी कहते थे, आज कहां पर है?
क्या लगता है वही हाल?
है, बात को समझ लीजिए। <laughs> अब हम क्या कहें? देखिए, ये विषय हम दूसरे रूप में कहा था, लेकिन इसको लोग दूसरे रूप में नहीं, हम उस उस रूप में नहीं कहे थे।
किस रूप में कहे थे बता दीजिए।
हम तो ए, क्या नाम है,
आप बता दीजिए ना किस रूप में कहे थे, बता दीजिए।
हम लोग दूस, हम लोग कहे थे कि मुख्यमंत्री जी अगर न होते तो उपेंद्र कुशवाहा जी प्रतिपक्ष के नेता न बनते, उपेंद्र कुशवाहा जी राज्यसभा में न जाते, उपेंद्र कुशवाहा जी आज नरेंद्र मोदी न होते तो उतना बड़ा कैबिनेट के में मिनिस्टर नहीं होते। लेकिन इसको दूसरे ठीक
लेकिन आपने ये भी कहा था मंत्री जी कि नीतीश कुमार अगर बीजेपी के साथ नहीं आते तो लालू के यहाँ जेल में जाकर मिलना पड़ता।
ये बात ये बात नहीं कहे थे, नहीं कहे थे हम, उसको दूसरे रूप में कहे थे, लोग दूसरे रूप में समझ।
ये तो है, रिकॉर्डेड है। दूसरा ये भी कहा था कि नीतीश कुमार को कोई बुलाने नहीं गई थी बीजेपी, खुद आए हैं। आप इतना क्यों पलट रही बताइए?
नहीं भाई, इस रंग से हम नहीं, नहीं भाई, कोई दबाव नहीं भाई, कुछ नहीं है, नहीं कुछ नहीं है।
दबाव है, फटकार है, क्या है यार बोलिए।
आप इसी तरह नहीं भाई, <laughs> सिलेंडर क्या
तो आप सरेंडर कर दिए। हाँ, आप बताइए कि नीतीश जी को क्या फायदा हो बीजेपी के साथ आने से?
बीजेपी के साथ आने से साफ नियत, स्पष्ट नीति, सही संदेश, आज न देश को विकास के जो मुकाम पर हमारे नीतीश जी ने भी नोटबंदी का समर्थन किया था उस समय।
नहीं, उसकी निंदा भी की थी, सवाल भी उठाया था,
पहले बात समझिए, पहले बात से नहीं भाई, आप कहे पहले उन्होंने समर्थन किया, नहीं नहीं सवाल कुछ नहीं उठे।
अब बाद में सवाल उठाया।
आप लोग पहले
तो आपने सुना कि मंत्री जी ने पहले जिसकी बात हम कर रहे हैं उन्होंने कहा था कि नीतीश कुमार को कोई बुलाने नहीं गया था, वो अपनी मर्जी से बीजेपी के साथ आए थे। हालांकि बाद में मंत्री जी ने यू टर्न ले लिया, लेकिन तब तक बयान अपना कमाल कर, कर, काम कर गया था। राजनीति को, राजनीति गरमाई थी, राजनीति में हलचल थी और इस बयान पर विपक्षी दलों ने भी खूब निशाना साधा था नीतीश कुमार पर और इसको खूब भुनाने की भी कोशिश हुई थी विपक्षी दलों के द्वारा। अब नीतीश कुमार ने अपने इन्हीं मंत्री को करारा जवाब दे दिया है। हालांकि नीतीश कुमार से उन, नीतीश कुमार का, नीतीश कुमार की जो शैली है, राजनीतिक शैली है, वो ऐसे किसी बयान पर त्वरित प्रतिक्रिया नहीं देते, तुरंत कोई बयान नहीं देते, कोई पलटवार नहीं करते, ऐसे बयानों से तीर मिलाकर कोई तुरंत हमला नहीं करते। लेकिन जब वो जवाब देते हैं मौका मिलने के बाद तो जवाब बड़ा करारा होता है। ऐसे ही करारा जवाब दिया। हालांकि नीतीश कुमार से इस बयान को लेकर सवाल नहीं पूछा गया था और, और इस बयान को लेकर उन्होंने नहीं कहा है, इस बयान का जिक्र करते हुए उन्होंने कुछ नहीं कहा है, इस बयान का हवाला देते हुए उन्होंने कुछ नहीं कहा है। लेकिन जब वो एक मंच पर बोल रहे थे तो उन्होंने साफ किया कि जब हम MHAGATHBANDHAN से अलग हुए, आरजेडी से हमने रिश्ता तोड़ा, MHAGATHBANDHAN की सरकार से हम अलग हुए, हमने इस्तीफा दिया, तो बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से हमारे पास ये ऑफर आया था कि आप हमारे साथ चले आइए।
श्री सुशील कुमार मोदी जी यहाँ बैठे हुए हैं, आप बताइए, हम तो रिजाइन कर दिए थे। इसके बाद सीधे भारतीय जनता पार्टी के ऊपर से ये ऑफर आया, तो हमने तो लेजिस्लेचर पार्टी की मीटिंग बुलाई थी और उसमें कहा कि भाई ये स्थिति है, सब ने एग्री किया कि जाकर रिजाइन कर दीजिए। रिजाइन करके आए और उसके बाद ये बीजेपी का ऑफर आया तो हमने बुला करके वो लेजिस्लेटर्स बैठे ही हुए थे, थोड़ी देर के लिए गवर्नर हाउस गए थे, वहां से लौट करके रिजाइन करके आए थे और रिजाइन करके आए थे तो सारे मीडिया के लोग खड़े थे, हमने उनके बीच में सारी बात बता दी। फिर लौट करके गए, इस बीच में ऑफर आया, हमने प्रस्ताव रखा कि भाई ऐसा ऑफर है, हमारी पार्टी के लोगों ने कहा कि उसको स्वीकार करिए। और उसके बाद पूरा का पूरा उस दिन बीजेपी और उनके जो एलाइज उस समय थे, सारे के नेता और एमएलए सब आ गए और वहीं उसी दिन और फिर एक साथ चल करके सरकार बनाने का फैसला किया और लीडर इलेक्ट किया और फिर गवर्नर हाउस में जाकर के क्लेम किया।
सीएम साहब ये।
दिलचस्प बात यह है कि जब नीतीश कुमार ये कह रहे थे तब बिहार के डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी, आप जानते हैं डिप्टी सीएम भी हैं बिहार के और बिहार बीजेपी के कद्दावर नेताओं में से एक हैं, वो भी नीतीश कुमार के सामने बैठे हुए थे। तो नीतीश कुमार ने साफ किया कि बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से ऑफर आया था। तो जाहिर जाहिर तौर पर यह कंफ्यूजन दूर हुआ कि MHAGATHBANDHAN से अलग होने के बाद नीतीश कुमार अपने मन से बीजेपी के साथ गए थे या बीजेपी उनको बुलाने गई थी। मंत्री जी के इस बयान का जवाब भी मिल गया जब उन्होंने कहा था कि नीतीश कुमार को बीजेपी बुलाने नहीं गई थी, तो नीतीश कुमार ने स्पष्ट कर दिया कि नहीं, बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व से हमें ऑफर आया था तब हम बीजेपी के साथ गए थे। तो एक तरह से नीतीश कुमार ने अपने ही मंत्री को करारा जवाब दे दिया है उनका जो बयान था उस पर। और नीतीश कुमार का ये स्टाइल है, जब तुरंत बयान नहीं देते लेकिन जब मौका मिलता है तो वैसे करारा जवाब वो देते हैं। अगर आपको हमारी ये खबर अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।